पहले गाजा और अब लिबनान पर इसराइल के भीशन हमलों से विश्व पटल पर नितन्याहू अलग थलग पढ़ते नज़रा रहे हैं नेटो मिंबर तुर्की ने एक बार फिर अंतरराश्ट्री विरादरी में इसराइल को आड़े हाथ लिया तुर्की के राश्ट्रपती ने गाजा में इसराइल के सैन्य अभियान की कड़े शब्दों में निंदा की एर्दोगन ने अंतरराश्ट्रे समुदाय से बेंजमिन नितन्याहू के हत्या नेटवर्क के खिलाफ कारवाई करने का आग रह किया इतना ही नहीं एर्दोगन ने इसराइली प्रधान मंत्रे की तुलना एडॉल्फ हिटलर से कर दी न्यूयोक की 69 तरवी यूएन की महासभा को संबोधित करते हुए एर्दोगन ने गाजा में इसराइली सरकार की कारवाई पर सवाल उठाय फिलिस्तिनी इलाके को एकागरता शिविर तक करार दिया एर्दोगन ने गाजा में कतित अपराधों के लिए इसराइल को जवाब दे ठहराने के लिए अंतर राश्य ने आयाले में दक्षुण अफरिका की ओर से दायर मुकदमे के लिए अपना समर्थन दोर आया उन्होंने इस बात पर भी जोर दिया कि तुर्के के लोग इसराइल की लोगों के प्रति कोई दुश्मनी नहीं रखते है हमारी समस्या इस्रायल सरकार की नरसंगाद नीदियो से है बीलोग्मा कुर एकमेक, बीदूम पर यूदूम सू बीर तस चोरबा बुदमादी इचिन बुगूने कादर यूजर्चे जजेली चोचुक अज्योग आप एल्योगु Gaze'de Sadece Çocuklar Değil Aynı Zamanda Birleşmiş Milletler Sistemi Ölüyor Hakikat Ölüyor Batının Savunduğunu İddia Ettiği Değerler Ölüyor İsrail'in Son Günlerde Saldırılarını Artırdı Lübnan Halkının Ve Hükümetinin de Yanındayız Bundan 70 Sene Önce Nasıl Hitler İnsanlığın İttifakıyla Durdurulmuşsa Netanyahu Ve Cinayet Şebekesi De İnsanlığın İttifakıyla Durdurulmalıdır Buradan Bir Kez Daha Canları Pahasına Vatanlarını Savunan Filistinli Kardeşlerimi Yürekten Selamlıyorum İsrail'in Filistin Halkına Yönelik Saldırganlığının Tek Nedeni Bir Avuç Ülkenin İsrail'e Olan Kayıtsız Şarjsız Desteğidir Erdogan Ne Gaze'de Narsanghar Ko Rokneme Vifalta Ke Liyye Sanyukt Raştuki Bhi Aaloçna Ki तुर्की के राष्टपती Erdogan ने कहा कि गाजा में संघर्ष जारी रहने के लिए UN का सिस्टम और पश्चिमी दुनिया की value खत्म हो रही है उन्होंने इसराइल को रोकने के लिए मानफता के गटवंधन का आहवाहन किया संयुक्त राष्टर महासभा में Erdogan ने गाजा में सेन ने अभियान के लिए इलाके की कड़ी आलोचना की और इसराइल को समर्थन देने के लिए पश्चिमी देशों की भी आलोचना की गाजा में बच्चों के साथ साथ UN का सिस्टम भी मर रहा है मानफ्ता की एक बहादूर दुनिया में रहने की उमीदें एक एक करके मर रही है क्या गाजा और कबजे वाले पश्चिमी तड़ पर रहने वाले लोग इंसान नहीं है क्या फिलिस्टीन में बच्चों के कोई अधिकार नहीं है एर्दोगेन ने अंतर राष्ट्वे अपराधिक नयाले के वकील करीम खान से इस्राइली ने ताउं के खिलाफ युद्ध अपराध के आरोपों को जारी रखने का आगरह किया इसराइल विरोधी रहें एर्दोगेन ने इसराइल पर नये नरसंगहार जोडने की यूजना बनाने का आरोप लगाया तुर्की का दावा है कि उनमें से इसराइली युद्ध अपराधों के सुबूत हैं तुर्की ने इसरायल के साथ सभी व्यापार रोक दिया और विश्व नयायाले में इसरायल के खिलाफ नरसंगहार के मामले में शामिल होने का आवेदन किया